तब अक्ति योगवल और सत्कुर आश्रवाद से सभी गुणों में संपन अपने सादू द्रमकों निवाते हुए लाड़ पुर आश्रम पर दिनित के कारियों में पूर्ण रूप से वेस्त रहते थे तब ही एक दिन गुर्वर श्री केताना जी का संदेश साता है और क्या जी से कैसे बताया है आज आईये आज आईये तेरो सथ गुरू रया बुलाए हो चेले आज आईये तेरा साथ गोरो रहा बुलाई ओ छेले आजाए गया वक्त ना लोट के आए अव सर खोए सभी पचिता आए तेरा साथ गोरो रहा बुलाई ओ छेले आजाए तेरा साथ गोरो रहा बुलाई ओ छेले आजाए गुरू और सिस सबद का रिष्टा जिसे हैं बनता मनुसे फरीष्टा रहा गुरू और सिस सबद का रिष्टा जिसे हैं बनता मनुसे फरीष्टा रहा गुरू आदे से सुनाए ओ छेले न बाजाए तेरो जाद गुरू रहा गुरू आदे से सुनाए ओ छेले न बाजाए तेरो जाद गुरू रहा गुनाए ओ छेले आदे गुरू आग्या में रेने वाला एक दन गुण जासंत ने राला गुरू आग्या में रेने वाला एक दन गुण जासंत ने राला राया साद गुरू आसालाए तु नाम कमा जाए तेरो साद गुरू रहे बुलाए ओ छेले आजाए राम किसन संतों की बाण जेले ने सद चैये पुगाणी राम किसन नाता की बाणी राया साद गुरू रंग बरसाए ओ छेले ना जाए राया साद गुरू रस बरसाए ओ छेले ना जाए तेरो साद गुरू रायों बुलाए ओ छेले आजाए तेरो साथ गुरु रायों बुनाए ओ छेले आजाएए तेरो साथ गुरु रायों बुनाए ओ छेले आजाएए तेरो सत्ते गुरू राइनों बुलाई होचेले होजाईले